आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, प्रश्न है ज्यामितीय समावयवता Geometrical isomerism इस प्रकार के समावयवता मुख्यतः वे यौगिक प्रदर्शित करते हैं जिसमें कार्बन-कार्बन द्विबंध, जो आपका यहाँ पे कार्बन-कार्बन द्विबंध है, उपस्थित होता है। ठीक है, अब फिर क्या बोला गया है, तथा द्विबंध बनाने वाले प्रत्येक कार्बन परमाणु दो भिन्न परमाणुओं या समूहों से जुड़ा होता है। ठीक है, यानी कि ये जो है आपका दो इस प्रकार से जुड़ा हुआ रहेगा, दो समान या भिन्न से जुड़ा हुआ रहता है। फिर क्या बोला गया, अतः वो समावयवता जो द्विबंध युक्त कार्बन परमाणुओं से जुड़े हुए परमाणुओं या समूहों के भिन्न विन्यासों के कारण होती है वो ज्यामितीय समावयवता कहलाती है। ठीक है, अब इनके घूमने के वजह से, ठीक है, जब हम लोगों का क्या बनेगा, समावयवता बनेगा, वही ज्यामितीय समावयवता होगा। फिर बोला गया है प्रश्न में क्या कि जब समान परमाणु, जब समान परमाणु या समूह द्विबंध के एक ओर होते हैं तो उसे समपक्ष रूप यानी कि cis-form कहते हैं, तथा जब समान परमाणु या समूह द्विबंध के विपरीत ओर होते हैं तो उसे विपक्ष रूप या विपक्ष समावयवी या trans-form या trans isomer कहते हैं। इस प्रकार ज्यामितीय समावयवता को समपक्ष विपक्ष समावयवता यानी कि cis-trans isomerism भी कहते हैं। तो इतना तो हम लोगों को Geometrical isomerism के बारे में बताया गया है। ठीक है, ज्यामितीय समावयवता के बारे में बताया गया है। अब प्रश्न पूछा गया है, क्या पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा यौगिक ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित करेगा। तो देखिए, सबसे पहले उस यौगिक में क्या होना चाहिए, द्विबंध होना चाहिए, और द्विबंध होने के बाद भी दोनों तरफ क्या होने चाहिए थे, हम लोगों से ये प्रश्न में ही बोल दिया गया है कि दोनों तरफ आपके समान या भिन्न प्रकार के समूह लगे हुए होने चाहिए। तो अब हम लोग पहले विकल्प को चेक करें तो बोला गया वन फेनिल टू ब्यूटीन, तो ब्यूटीन का मतलब क्या हुआ, कितने कार्बन होंगे, चार, तो एक दो तीन चार, ठीक है, और मैं इधर वन टू थ्री फोर लिख दिया। दो नंबर पे क्या है, डबल बॉन्ड है, द्विबंध है, तो ये हो गया। फिर बोला गया कि वन पे क्या है, फेनिल है, तो इस पे हम लोग क्या लगा दें, सी सिक्स एच फाइव, यानी कि ये फेनिल समूह लग गया। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एच होगा, और यहाँ पे क्या होगा, एच होगा, ये आपका सी एच थ्री होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये दो बंद है या तो दो और हो जाएगा। तो क्या ये ज्यामितीय समावयवता दे सकता है? बिल्कुल दे सकता है ये। देखिए दो समान तरीके के क्या हैं, हाइड्रोजन जो है द्विबंध के एक ही तरफ हैं, तो हम लोग इसको cis-form बोल सकते हैं, और अगर अपोजिट साइड में होता तो हम लोग ट्रांस भी बोलते। मतलब ये तो देगा पक्का हो गया है कि नहीं। अब दूसरा वाला विकल्प चेक किया जाए तो बोला गया थ्री फेनिल वन ब्यूटीन, यानी कि फिर से हम लोगों को एक दो तीन और चार और वन पे, यानी कि अगर मैं इसको नंबर एक दो तीन और चार बोल दिया तो ये बोल रहा है कि पहले नंबर पे द्विक बंध लगा दो वन ब्यूटीन, देखिए, और थ्री पे क्या लगा दीजिए, फेनिल लगा दीजिए, यानी कि ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग बेंजीन लगा दिए तो ये फेनिल हो गया। अब देखिएगा इसमें दोनों ही क्या होंगे, दोनों ही तरफ हाइड्रोजन है और यहाँ पे एक भिन्न है, तो अब हम लोग अगर इसको घुमाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों ही क्या हो गए, एक समान समूह हो गए, दोनों भिन्न होने चाहिए थे, इस वजह से ये नहीं देगा। ठीक है, तीसरा वाला विकल्प चेक कर लिया जाए तुरंत, है ना, तो दूसरा तो नहीं दे रहा है। तीसरा देखिए टू फेनिल वन ब्यूटीन, फिर से वन नंबर पे आ गया है, तो ये तो तुरंत पता चल जाना चाहिए क्या हो गया, एक दो तीन और चार, जब वन पे आ गया तो ये दोनों साइड में हाइड्रोजन ही होगा एक समान, यानी कि ये भी नहीं देगा। टू पे हम लोग भले ही फेनिल बना लें, एक ही तरफ नहीं दोनों ही कार्बन पे, देखिए बोला गया था दोनों ही कार्बन पे, वह समय होता है जो द्विबंध के युक्त कार्बन परमाणु से जुड़े हुए परमाणु समूहों के भिन्न विन्यासों के कारण होती है। और भिन्न विन्यास कैसे होता है, देखिए दो भिन्न परमाणुओं या समूहों से जुड़ा होता है। द्विबंध बनाने वाला प्रत्येक कार्बन परमाणु दो भिन्न परमाणु या समूहों से जुड़ा होना जरूरी है, जो कि दूसरे और तीसरे विकल्प में हम लोगों को नहीं मिला। एक कार्बन जो है हाइड्रोजन, यहाँ पे दोनों हाइड्रोजन ही है, इस वजह से दोनों गलत हो गए। अब अंतिम विकल्प यानी कि चौथा विकल्प चुना जाए तो चौथे को देखिए क्या हो रहा है, वन वन डाइफेनिल वन प्रोपीन, तो मैथ एथ प्रोप हो गया, और वन पे क्या हो गया, प्रोपीन हो गया, और वन वन डाइफेनिल, अगर ये एक हुआ दो हुआ तीन हुआ, तो फिर अगर एक ही पे दो बार फेनिल आ जाएगा तो भी तो वो बात एक ही हुआ ना। जैसे हाइड्रोजन दो एक समान था, यहाँ पे भी दोनों क्या हो गया, एक समान समूह लग गया, जबकि दोनों भिन्न होने चाहिए थे, है कि नहीं। तो इस वजह से ये भी यौगिक नहीं देगा। तो हम लोगों का जो उत्तर मिल रहा है, उत्तर क्या मिल गया, पहला विकल्प मिला है। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।